आज हम पढ़ेंगे spectroscopy में Atomic absorption spectroscopy. तो एक शॉर्ट रिव्यू अगर हम spectroscopy का ले लें कि ये है क्या spectroscopy खुद। Spectroscopy असल में इंटरेक्शन है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का मैटर के साथ। Spectroscopy में हम लोग मैटर और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस का आपस में इंटरेक्शंस पढ़ते हैं spectroscopy में। अभी यहाँ पर मैंने कहा इंटरेक्शंस, यानी कि बहुत सारे इंटरेक्शंस होते हैं। जब हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस को डायरेक्ट करते हैं मैटर के ऊपर, तो ये मैटर इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के साथ डिफरेंट तरीकों से इंटरेक्ट करता है। ये मैटर इन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस को या तो एब्जॉर्ब करेगा, या फिर एमिट करेगा, या फिर ट्रांसमिट करेगा, या फिर कुछ और भी कर सकता है। एनी how, आज हम जो पढ़ेंगे spectroscopy में वो है Atomic absorption spectroscopy. तो हम क्या करेंगे, Atomic absorption spectroscopy में हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को डायरेक्ट करेंगे मैटर के एक कंपोनेंट जो कि एटम है, एटम के ऊपर। तो जब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस डायरेक्ट करते हैं हम लोग एटम के ऊपर, तो ये एटम इनको एब्जॉर्ब करते हैं। और अभी इस तरीक़ेकार को, इस फिनोमेना को कि जब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस एक एटम एब्जॉर्ब करे, इसको कहते हैं Atomic absorption spectroscopy. तो इसका प्रिंसिपल पर क्या हुआ? प्रिंसिपल ये एब्जॉर्प्शन का, कि एक एटम ने एब्जॉर्प्शन की है किस चीज़ की? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन की। अभी हम इस spectroscopy को पढ़ते हैं तो हमारे जहन में एक क्वेश्चन आता है कि हम क्यों इस spectroscopy को परफॉर्म करते हैं, हम क्यों पढ़ते हैं इसको। इसका बहुत ही सिंपल आंसर है कि हमने एनालिसिस करनी है। क्या हमने एनालिसिस करनी है? किस चीज़ की एनालिसिस करनी है? कोई भी चीज़ हमारे पास हो, कोई भी चीज़ हो, उस चीज़ में स्पेशली हम लोग अगर एलिमेंट्स मालूम करते हैं कि इस चीज़ में कौन कौन से एलिमेंट्स मौजूद हैं और कितने मौजूद हैं, तो इस तरह से एनालिसिस जब हम लोग करते हैं उसके लिए हम लोग प्रेफर करते हैं Atomic absorption spectroscopy. अभी मैंने यहाँ पर कहा कि किस चीज़ को और कितना मौजूद है उस चीज़ में। ये अब बातें अभी हम लोग थोड़ा सा केमिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ेंगे कि वो चीज़ क्या है। वो चीज़ जो आप लोग लेते हैं उसको कहते हैं एनालाइट। ओके, अब ये एनालाइट आपने एनालाइज करना है तो इसको हम लोग बोलते हैं एनालिसिस। हम किसी चीज़ को एनालाइज करते हैं। अभी ये एनालाइट हमने उठाया, इसमें क्या चीज़ मौजूद है, ये एक चीज़ हुआ, और कितना मौजूद है ये दूसरी बात हुई। क्या चीज़ है और कितना है। तो इन दोनों की वजह से, इन दोनों बातों की वजह से हम लोग जो है एनालिसिस दो तरीकों से करते हैं। एक है क्वालिटेटिव, दूसरा है क्वांटिटेटिव। अभी क्वालिटेटिव क्या है, कोई एनालाइट आपने उठाया, उसमें क्या क्या चीज़ें हैं लाइक सोडियम, पोटेशियम एटसेट्रा, और फिर उसमें, उस चीज़ में, उस एनालाइट में जो है कितनी अमाउंट है, कितनी कंसंट्रेशन है, वो क्वांटिटेटिव एनालिसिस है। तो हम Atomic absorption spectroscopy के ज़रिए से क्वालिटेटिव, क्वांटिटेटिव दोनों एनालिसिस कर सकते हैं। अभी हम कैसे करते हैं, हम कैसे करते हैं उसको हम लोग पढ़ते हैं वर्किंग में। तो वर्किंग से पहले आपको इंस्ट्रूमेंटेशन याद होना चाहिए कि इस Atomicabsorptionspectroscopy का इंस्ट्रूमेंटेशन क्या है, कि क्या क्या इंस्ट्रूमेंटेशन हम लोग यूज़ करते हैं इस spectroscopy को परफॉर्म करने के लिए। तो जो इंस्ट्रूमेंट्स हम यूज़ करते हैं उसमें से है एक एच सी एल है, होलो कैथोड लैंप, दूसरा हमारे पास होगा बर्नर, तीसरा हमारे पास होगा मोनोक्रोमेटर, फोटो मल्टीप्लायर ट्यूब और डिटेक्टर। ये तीन आपने जहन में खाका रखना है और याद करना है। फिर इसके बाद जो है हम लोग जब इसकी कंप्लीट डिस्क्रिप्शन पढ़ेंगे वहाँ पर फिर कुछ और भी बीच में पार्ट्स आएंगे जो हमने फिर याद करने हैं, लेकिन ये तीन आपने लाजमी जहनशीन करने हैं, ये थ्री बॉक्सेस। ओके, अभी आते हैं towards the instrumentation in detail, और फिर उसके बाद हम वर्किंग की तरफ आएंगे कि ये किस तरह वर्क करता है। इंस्ट्रूमेंटेशन के पहले कंपोनेंट को पढ़ते हैं एच सी एल। आपके पास ये halo cathode lamp, hollow cathode lamp. इसमें क्या होते हैं, कैथोड और एनोड होते हैं। ये कैथोड बना होता है उस एनालाइट का जिस आपने ऑब्जर्व करना है। अभी सपोज कीजिए मैंने एनालाइट उठाया है, अभी इस एनालाइट में मैंने ढूंढना है पोटेशियम कि आया इसमें पोटेशियम है कि नहीं है, तो मैंने पोटेशियम ढूंढना है, ठीक है। अभी मैं यहाँ पर लिखता हूँ पोटेशियम, सपोज मैंने ढूंढना है पोटेशियम, तो ये पोटेशियम का मैंने कैथोड बनाना है पहले, जो कि मैंने होलो कैथोड लैंप में फिक्स करना है। फिर यहाँ पर एनोड होगा तो ये आपका हो जाएगा होलो कैथोड लैंप। फिर इसके बाद यहाँ पर सामने है एक चॉपर जो चॉप करेगा, तोड़ेगा, टूटेगा किसको, हमारे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस को। और फिर यहाँ पर है हमारा सैंपल और लैंप बर्नर दोनों होते हैं यहाँ पर इस कंपोनेंट में। जो बर्नर का कंपोनेंट है यहाँ पर हमारा बर्नर भी होगा और हमारा जो सैंपल है वो हम यहाँ से इन करेंगे ताकि वो एटोमाइज हो सके। डिस्क्रिप्शन पढ़ते हैं मज़ीद इसका, तो पहले थोड़ा सा समझते हैं कि क्या क्या इसमें और मौजूद हैं। यहाँ पर है एक लेंस जो कि लाइट रेस को डायरेक्ट करते हैं टुवर्ड्स द मोनोक्रोमेटर। ये मोनोक्रोमेटर डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, तो यहाँ पर हम लोग प्रिज्म यूज़ कर रहे हैं। और फिर यहाँ पर है फोटो मल्टीप्लायर ट्यूब, और जो हमारे जो सिग्नल इस तरफ पहुँचता है फोटोन, वो उसको मल्टीप्लाई करता है, फिर डिटेक्टर की तरफ भेजता है। अभी इस पूरे इंस्ट्रूमेंटेशन को हम लोग पढ़ते हैं वर्किंग के थ्रू, और वर्किंग हमने करनी है एग्जाम्पल के थ्रू। वो एग्जाम्पल क्या होगा कि हम लोग एक एनालाइट लेंगे, उसको हमने मालूम करना है कि इसमें क्या मौजूद है। सपोज कीजिए हमने यहाँ पर डिस्कस किया कि हम लेते हैं पोटेशियम का एनालाइट, तो हम अभी जानते हैं कि आया इसमें कितना, इस जो स्पेसिफिक हमने एनालाइट लिया है इसमें कितना पोटेशियम मौजूद है और उसकी कितनी कंसंट्रेशन है। क्यों हम लोग क्वालिटेटिव भी कर रहे हैं, क्वांटिटेटिव भी कर रहे हैं। इस एनालाइट में पोटेशियम मौजूद हुआ है कि नहीं है, वो हुआ क्वालिटेटिव एनालिसिस। कितना पोटेशियम है वो है क्वांटिटेटिव एनालिसिस। वेरी सिंपल। अभी हम क्या करते हैं, यहाँ पर से स्टार्ट करते हैं। हम कैथोड और एनोड को प्रोवाइड करते हैं 500 टू 1000 वोल्ट करंट। ये करंट फिर क्या होगा, जब यहाँ हम प्रोवाइड करेंगे तो इस होलो कैथोड लैंप में क्या होता है, गैस फिल होता है जिसकी आयोनाइजेशन हो जाती है। और ये आयोनाइज्ड गैस जो है वो आकर के हमारे, अब यहाँ पर गैस जो आयोनाइज हो गया है वो कैथोड को हिट करेगा। कैथोड को जैसे हिट करेगा तो कैथोड से जो यहाँ पर भी देखो, ये कैथोड हमने पोटेशियम का बनाया हुआ लिया था, तो यहाँ से क्या होगा, ये जो पोटेशियम है ये एक्साइट हो जाएंगे।
तो जब ये एक्साइट होंगे तो दोबारा से ये जब ये एक्साइटेशन स्टेट से दोबारा से ग्राउंड स्टेट में आते हैं तो ये एनर्जी को एमिट करते हैं। आप लोग जानते हैं कि जब कोई भी एलिमेंट ग्राउंड स्टेट से एक्साइट स्टेट में जाता है तो वो अनस्टेबल हो जाता है। तो दोबारा जब वो ग्राउंड में आता है तो वो एनर्जी को एमिट करता है। इस प्रोसेस को बोलते हैं स्पटरिंग। जो गैस ने कैथोड को हिट किया, फिर इस तरह से एनर्जी की प्रोडक्शन हुई। तो स्पटरिंग के बाद क्या होगा, जो यहाँ पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन जनरेट हुए, ये फिर फॉरवर्ड करेंगे टुवर्ड्स चॉपर। चॉपर की तरफ जब आएंगे, चॉपर इस रेडिएशन को क्या करेगा, स्प्लिट करेगा, तोड़ेगा। अभी ये तोड़ तोड़ के आएगा टुवर्ड्स द लैंप या बर्नर। यहाँ पर बर्नर में क्या होता है, यहाँ पर हम लोग यूज़ करते हैं एटोमाइजर। इसमें क्या होता है कि यहाँ पर सैंपल हम इंजेक्ट करते हैं, ये सैंपल फिर जब उठता है यहाँ पर जो बर्न होता है तो वो सैंपल यहाँ पर सपोज कि जो हमने जो एनालाइट अभी लिया है ना, वो एनालाइट हमने यहाँ पर डाल दिया, लिक्विड फॉर्म में डाला है। तो एनालाइट जो है हमारा लिक्विड भी हो सकता है, सॉलिड भी हो सकता है। आप पहले उसको लिक्विड में कन्वर्ट करना है। लिक्विड फॉर्म में जब हम इसको यहाँ पर डालेंगे तो फिर ये जब बर्नर को पहुंचेगा, बर्नर इसको बर्न करेगा। जब बर्न करेगा तो हमारा जो एनालाइट है वो एटमाइज हो जाएगा, उसके एटम बन जाएंगे। और अभी जो एटम्स बन गए, ये एटम्स इन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस को एब्जॉर्ब करेंगे। अभी इन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस के दो हिस्से हो जाएंगे, कुछ तो एटम्स एब्जॉर्ब करेंगे और कुछ जो है वो जाएंगे आउटवर्ड। अभी यहाँ से जो आएंगे, ये आने वाले जो हैं ट्रांसमिटेड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस, अब ये रेडिएशंस आएंगे, ट्रांसमिटेड रेडिएशंस लेंस के थ्रू पास होंगे, मोनोक्रोमेटर को पहुंचेंगे। याद रखिए ये लेंस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस को डायरेक्ट करता है टुवर्ड्स द प्रिज्म, जो हमारा मोनोक्रोमेटर है। फिर उसके बाद ये रेडिएशंस आते हैं towards the photo multiplier tube. अभी देखो फोटो मल्टीप्लायर ट्यूब ये फोटोन को मल्टीप्लाई करते हैं। फोटोन तो अब जो है, अब हमारे पास एनर्जी के पैकेट्स आ रहे हैं ना, अब ये सारे एनर्जी पैकेट्स आ रहे हैं, तो ये मल्टीप्लायर ट्यूब है, इन फोटॉन्स को मल्टीप्लाई करता है, उनकी अमाउंट को ज़्यादा बढ़ा देता है। फिर उसके बाद ये इन मल्टीप्लाइड फोटॉन्स को डायरेक्ट करता है टुवर्ड्स द डिटेक्टर। वहाँ पर जो डिटेक्टर है वो फिर उसको ऑब्जर्व करता है। उसके बाद हमारे पास ऑब्जर्वेंस रीडिंग आएगी, ये रीडिंग हम फिर नोट करेंगे। अभी जो ऑब्जर्वेंस रीडिंग है इसको हम कंपेयर करेंगे हमारे नाउन रीडिंग के साथ। जब हम एब्जॉर्बेंस रीडिंग और नाउन रीडिंग को कंपेयर करेंगे, कंसंट्रेशन और एब्जॉर्बेंस यहाँ पर आपके पास एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन मौजूद है। तो इस तरह से हम लोग जब इस ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में इंटरप्रेट करेंगे, अपने वैल्यूज़ को पुट करेंगे, तो जो रिजल्ट आएगा फिर हम उस रिजल्ट से जान सकेंगे कि हमारे इस एनालाइट में कौन सा एलिमेंट था, आया जिस एलिमेंट के बारे में हमने जानना था वो एलिमेंट इसमें है और कितना है, यानी कि हम लोग अभी इसकी क्वालिटी भी बता सकते हैं, क्वांटिटी भी बता सकते हैं। तो इस रिजल्ट से अभी हम दो चीज़ें बता सकते हैं कि हमने जो एनालाइट लिया था उस एनालाइट में कौन सा एलिमेंट था, उसकी कितनी कंसंट्रेशन थी। तो हमने इस तरह से दो एनालिसिस किए उस एनालाइट के। उस एनालाइट को हमने क्वालिटेटिव भी एनालाइज किया, क्वांटिटेटिव भी एनालाइज किया। क्वालिटेटिव वे में हमने कैसे एनालाइज किया, हमने एलिमेंट मालूम किया। क्वांटिटेटिव हमने कैसे एनालाइज किया, उसकी कंसंट्रेशन मालूम की। That's it, the very simple understanding about the atomic absorption spectroscopy. अभी भी अगर आपके पास कोई क्वेश्चन रिमेनिंग है, आप उसको ड्रॉप कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में, हम आएंगे आंसर्स के लिए। Thank you for watching.